हेलो फ्रेंड्स तो आज के इस वीडियो में आपको बड़ी ही कमाल की smartwatch का अनबॉक्सिंग और रिव्यू देने वाला हूं, जो कि होने वाली है एंड्रॉयड smartwatch सिर्फ और सिर्फ एट हंड्रेड रुपीज़ में। जी हाँ दोस्तों, ये होने वाली है टोटली एंड्रॉयड smartwatch और ये मैंने परचेज़ की है अमेज़न से सिर्फ एट हंड्रेड रुपीज़ में। तो इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे कि क्या इस smartwatch को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, और इस smartwatch के अंदर कुछ कुछ तो बहुत कमाल के फीचर मिलते हैं, जैसे कि ब्राउजर हो गया, व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, ये सारे एप्लीकेशन आपको इस smartwatch के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले चलिए इसका बॉक्स ओपन करते हैं। अगर आपको ये smartwatch पसंद आए या बाय करने की इच्छा हो तो लिंक देखने को मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। अमेजॉन की लिंक मैंने प्रोवाइड की हुई है, तो डिस्क्रिप्शन टाइप की छोटी सी केबल देखने को मिल जाएगी। और उसके बाद यहाँ पे आपको इस smartwatch के लिए बैटरी देखने को मिल जाएगी, तो लिथियम आयन बैटरी है। तो इस टाइप से आपको थ्री एट्टी एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी। तो बैटरी बैकअप इस smartwatch का बहुत अच्छा रहने वाला है क्योंकि बैटरी ज़्यादा एम एच की है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी इस smartwatch के साथ। और उसके बाद अगर बात करें इस smartwatch की बिल्ड क्वालिटी की, तो बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है। इससे पहले मैंने आपको D Z zero nine smartwatch का अनबॉक्सिंग और रिव्यू दिया था, उसके अंदर थोड़ा ओल्ड डिजाइन है क्योंकि यहाँ पे और यहाँ पे उसके अंदर बड़े बड़े बेजल्स देखने को मिल जाते थे, कैमरा बम्प ऊपर बहुत बड़ा था और ओवरऑल उतनी अच्छी बिल्ड क्वालिटी नहीं थी। बट बिल्ड क्वालिटी के मामले में इस smartwatch ने मुझे बहुत ज़्यादा इंप्रेस किया है। इसका रीज़न ये है कि यहाँ पे आपको मेटल बिल्ड देखने को मिलेगा और पर्टिकुलरली मैंने ये जो कलर मंगाया है बहुत ही कमाल का लगता है। तो यहाँ पे साइड्स में आपको मेटल बिल्ड देखने को मिल जाएगा, पीछे की साइड में तो प्लास्टिक है बट साइड में मेटल बिल्ड जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम बना देता है इस smartwatch को। और अगर बात करें कैमरा की, तो नीचे की साइड में यहाँ पे आपको कैमरा देखने को मिल जाएगा जो कि बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आता, तो ओवरऑल डिसेंट लुक है इस smartwatch का। अगर बात करें स्ट्रैप्स की, तो यहाँ पे आपको सिलिकॉन स्ट्रैप्स देखने को मिल जाएंगे जो कि अच्छी क्वालिटी के हैं। और उसी के साथ यहाँ पे आपको रिमूवेबल स्ट्रैप का फीचर देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पे आपको चार्जिंग के लिए स्पेस दी गई है, तो इसे आप ओपन कर सकते हो। यहाँ से कुछ इस तरीके से ओपन हो जाता है और इसके अंदर हम चार्ज कर सकते हैं इस smartwatch को।
smartwatch को। और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है माइक्रोफोन और इस साइड में देखने को मिल जाता है स्पीकर पीछे की साइड में ये रहा।
और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है माइक्रोफोन, और इस साइड में देखने को मिल जाता है स्पीकर पीछे की साइड में ये रहा।
तो स्पीकर और माइक्रोफोन का सपोर्ट है, तो ये भी कॉलिंग वॉच होने वाली है। और आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मुझे कमेंट करते हैं कि ऐसी कोई smartwatch लाओ जिसके अंदर हम सिम डाल सके, मेमोरी कार्ड डाल सके।
तो स्पीकर और माइक्रोफोन का सपोर्ट है, तो ये भी कॉलिंग वॉच होने वाली है। और आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मुझे कमेंट करते हैं कि ऐसी कोई smartwatch लाओ जिसके अंदर हम सिम डाल सके, मेमोरी कार्ड डाल सके।
तो आपके लिए ये वॉच ले आ चुका हूँ। तो ये एक्चुअल में ये आप देख सकते हो, इसके अंदर आप सिम भी डाल सकते हो और मेमोरी कार्ड भी डाल सकते हो। और सबसे अच्छी बात यह है कि मैंने दोनों ही अरेंज कर दिया है।
तो आपके लिए ये वॉच ले आ चुका हूँ।
तो इस सिम के अंदर नेटवर्क है, तो आज के इस वीडियो में आपको प्रॉपर टेस्ट करके बता दूंगा कि क्या सच में नेट चलता है या नहीं चलता है। और यहाँ पे आपको मेमोरी कार्ड का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, तो इन दोनों को लगा लेते हैं एक बार।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैं सिम को लगा देता हूँ।
तो सिम और मेमोरी कार्ड मैंने लगा दिया है। तो चलिए इसकी बैटरी इंस्टॉल कर लेता हूँ और उसके बाद ऑन करते हैं इस smartwatch को। तो बैटरी इंस्टॉल करना भी बहुत ज़्यादा ईजी है, बस आपको इस तरीके से इंस्टॉल करनी होगी। और तो यहाँ पे इसका कैप भी लग चुका है।
उसके बाद इसका पीछे का जो कैप है ये लगा लेता हूँ।
और फाइनली चलिए इसे ऑन करके चेक करते हैं कि किस टाइप से ये ऑन होती है।
तो इस तरीके से ऑन होती है और पहली नजर में तो बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है Smartwatch क्योंकि इसका डिस्प्ले अच्छा खासा है। मानता हूँ कि थोड़े ऊपर और नीचे की साइड में बेजल्स ज़्यादा है, बट ओवरऑल डिसेंट डिस्प्ले है। और अगर बात करें ब्राइटनेस की तो अच्छी खासी ब्राइटनेस है, डायरेक्ट सनलाइट में यूज करोगे
तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। और उसके बाद यहाँ पे आपको इस टाइप से ये ऊपर एयरटेल का लोगो देखने को मिल गया है, मतलब सिम अच्छी तरीके से इंस्टॉल हो चुकी है। और उसके बाद चलिए आपको बताता हूँ इसका यूआई सबसे पहले। तो अगर इसके ऊपर इस तरीके से टैप करते हैं तो कुछ नहीं होता है। राइट की तरफ स्वाइप करने पे एप्लीकेशंस आते हैं, लेफ्ट की तरफ स्वाइप करने पे भी एप्लीकेशन आता है। तो ऊपर से नीचे की तरफ स्वाइप करके देखते हैं कुछ नहीं होता है, और नीचे से ऊपर की तरफ चेक कर लेते हैं तो इससे भी एप्लीकेशंस आते हैं। अगर आप इस बटन को एक बार प्रेस करोगे तो फिर यहाँ पे आपको वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे। इसके अंदर बिल्ट इन थ्री वॉच फेसेस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जिनको आप चेंज नहीं कर सकते हो। तो ये तीन वॉच फेसेस आपको देखने को मिल जाते हैं और अगर वापस प्रेस करोगे तो फिर ऑफ हो जाएगी।
ऑन होने के बाद यहाँ पे एक बार प्रेस करोगे ऑन हो जाएगी और उसके बाद यहाँ पे आप इस तरीके से स्वाइप करके इसका जो मेन जो एंड्रॉइड फीचर है उसको इनेबल कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करें इसके एप्लीकेशन की तो चलिए एक एक करके एप्लीकेशन समझाना स्टार्ट करता हूँ। तो इसके अंदर दो ऑप्शन है, पहला ये कि आप इसके अंदर सिम डाल के यूज करो, दूसरा ये है कि आपके फोन को Bluetooth से कनेक्ट करके यूज करो। तो दोनों ही ऑप्शन से आप कॉलिंग फीचर को यूज कर पाओगे और दोनों ही ऑप्शन बहुत ज्यादा यूजफुल है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैलेंडर का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, मैसेंजर का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे अगर आप चाहो तो मैसेज किसी को टाइप भी कर सकते हो।
ये होता है एंड्रॉयड Smartwatch के अंदर।
अगर आपको किसी को कुछ मैसेज भेजना हो तो ईजिली भेज सकते हो।
तो यहाँ से आप इस तरीके से सेंड कर सकते हो, किसी को भी मैसेज सेंड कर सकते हो।
ये सबसे अच्छा फीचर है।
तो चलिए और एप्लीकेशंस चेक करते हैं। उसके बाद है कॉल लॉग्स। कॉल लॉग्स आ जाएंगे आपके सिम से भी और आपके Bluetooth से भी। उसके बाद है कैलेंडर। तो इसकी जो टच रिस्पॉन्स है वो काफ़ी हद तक अच्छा खासा है, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। कैलकुलेटर भी है इस Smartwatch के अंदर। इसके ऊपर क्लिक करके इसके बारकोड से आप इसका एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद है Bluetooth, तो यहाँ से आप आपके जो डिवाइस है उसको कनेक्ट करके मैनेज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको Bluetooth म्यूज़िक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ से आपके फ़ोन के म्यूज़िक को कंट्रोल कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा म्यूज़िक का। म्यूज़िक प्लेयर के अंदर अगर आपके जो मेमोरी कार्ड है उसके अंदर कोई म्यूज़िक हो तो उसको आराम से सुन सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद है सेटिंग्स। सेटिंग्स के अंदर बहुत सारे फीचर्स है, तो आप वो चेक कर सकते हो। उसके बाद मेन फीचर आने वाला है जो कि इस Smartwatch का सबसे बड़ा हाईलाइट है, कैमरा। तो एट हंड्रेड रुपीज़ में इस Smartwatch के अंदर कैमरा से तो आप क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हो। चलो फिर भी एक बार टेस्ट कर लेते हैं। तो इस Smartwatch के अंदर आपको इस टाइप से कैमरा देखने को मिल जाएगा 0.2 मेगापिक्सल का। तो एक बार इस प्लांट का मैं फोटो क्लिक करके आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से क्लिक कर देता हूँ इसका एक प्लांट का फोटो। ये डब्ल्यू टू सिक्स का बॉक्स है, इसका भी पिक्चर क्लिक कर लेता हूँ। तो ये रहे कुछ इमेजेस जो कि मैंने इसी Smartwatch के कैमरा से क्लिक किए हैं। तो अगर मैं ऑनेस्ट रिव्यू दूं तो डी जेड जीरो नाइन के हिसाब से तो बहुत अच्छा खासा कैमरा है। इसका रीज़न ये है क्योंकि अपन को पता होता है कि जनरली Smartwatch के अंदर कैमरा अच्छे नहीं मिलते, फिर भी अगर आप देखोगे तो डिटेल्स अच्छे से आई है, मतलब बिल्कुल एक्सीलेंट क्वालिटी की भी नहीं आई है, फ़ोन जैसी क्वालिटी भी नहीं है, बट ओवरऑल अच्छी क्वालिटी की इमेजेस आप क्लिक कर सकते हो इस Smartwatch के कैमरा से। डिटेल्स अच्छी खासी आती है और ब्लर नहीं होते, ये सबसे बड़ी बात है।
उसके बाद यहाँ पे ये वाला इमेज भी चेक कर सकते हो, अच्छे खासी इमेज क्वालिटी है और ओवरऑल इस smartwatch का कैमरा smartwatch के हिसाब से तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। कैमरा के बाद है गैलरी का फीचर, तो यहाँ पे आपके जो मेमोरी कार्ड के इमेजेस है या फिर आपने जो क्लिक किए होंगे वो इमेजेस है वो सब आ जाएंगे। तो यहाँ पे मैं ओपन करके बताता हूँ। तो इस तरीके से आपके इमेजेस आप चेक कर सकते हो। उसके बाद मेन फीचर्स, जो ये चार फीचर्स है मेनली लोग इसी के लिए इस smartwatch को खरीदते हैं। तो चलिए इन फीचर्स को टेस्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा इंटरनेट का, तो यहाँ पे चलो ठीक है ओपन हो चुका है। तो मैं सबसे पहले कुछ टाइप करता हूँ, यहाँ पे लिखा है एंटर यूआरएल, तो मैं इसके ऊपर कुछ टाइप करता हूँ। तो यहाँ पे आपको टाइप करने के लिए कीबोर्ड भी देखने को मिल गया है, तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे ए बी सी, तो यहाँ पे मैंने ए बी सी लिख दिया है और उसके बाद ओके कर देते हैं। यहाँ पे लिखा रहा है फेल टू ओपन पेज।
तो लिख
जी हाँ दोस्तों, यही सच्चाई है इस smartwatch की। तो एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो ए वन है ये original A one smartwatch नहीं है। जी हाँ, जैसा कि मैंने सोचा था वही हुआ है। तो डी जेड जीरो नाइन जो मेरे पास आई थी वो भी ओरिजिनल नहीं थी और ए वन smartwatch भी ओरिजिनल नहीं है। इसका रीज़न ये है कि इसके अंदर ये चारों ही फीचर वर्क नहीं करता है। मैं जब भी इस पर लोड करने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे लिखा आता है फेल टू ओपन पेज, तो उस वजह से ये जो स्मार्ट वॉचेज होती है इनके अंदर इंटरनेट फीचर्स वर्क नहीं करता है। तो आज के इस वीडियो से यही कंक्लूजन निकाल सकता हूँ कि ये जो इंटरनेट रिलेटेड फीचर्स जो होता है वर्क करता है, but original A one smartwatch के अंदर वर्क करता है। Original A one smartwatch को ढूंढना बहुत मुश्किल है और वो जो है आपको लोकल मार्केट में ही देखने को मिलती है। तो ओरिजिनल जो ए वन smartwatch होती है उसके अंदर ये चारों ही फीचर्स वर्क कर जाता है। बट बात यह है कि यहाँ पे आप ये जो इमेज देख रहे हो, ये जो इमेज है ये original A one smartwatch का है। तो मैंने भी सोचा था ये इमेज देख के कि ओरिजिनल होगी, बट यहाँ पे आप देख सकते हो, कंपेयर कर सकते हो, बहुत ज़्यादा फर्क है इसके मेन्यू स्टाइल में। तो ये original A one smartwatch नहीं है। तो original A one smartwatch, original D Z zero nine smartwatch के अंदर सच में एप्लीकेशंस वर्क करते हैं इस टाइप के। बट ये जो फेक smartwatch होती है जो कि चीप प्राइस में मिलती है आठ सौ नौ सौ रुपये में, उनके अंदर ये फीचर्स वर्क नहीं करते हैं। आप कितनी भी कोशिश कर लोगे तो भी ये वर्क नहीं करेगा। मैंने हर तरीके से ट्राई कर लिया है, यहाँ पे सेटिंग्स में जाके इसको भी चेंज कर लिया, हर तरीके से ट्राई किया, बट ये चारों फीचर्स वर्क नहीं किए।
सेटिंग नेट।
तो ये जो smartwatch है इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये होता है कि इंटरनेट वर्क नहीं करता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना आप। और फाइनली आज के वीडियो में मैंने क्लियर कर लिया कि ये जो वॉचेस होती है इनके अंदर इंटरनेट वर्क नहीं करता है। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ और फीचर्स देखने को मिलता है, जैसे कि पेडोमीटर है, पेडोमीटर एक्यूरेट है, बहुत अच्छी रीडिंग्स है। स्लीप मॉनिटर वर्क नहीं करता है, फेक है। यहाँ पे आपको फेक ही देखने को मिलेगा, ऑफकोर्स सी बात है। उसके बाद स्लीप मॉनिटर के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जैसे कि फाइल मैनेजर का। फाइल मैनेजर के अंदर जाके आप मेमोरी कार्ड के जो भी फाइल्स वगैरह उनको चेक कर सकते हो। रिमोट कैप्चर का फीचर है, सेडिमेंट्री रिमाइंडर का फीचर है, और यहाँ पे ऊपर की साइड में देखते हैं ये कौन सा फीचर है।
तो ये रिमोट नोटिफायर का फीचर आपको देखने को मिल जाएगा, फाइंड फोन का फीचर है, अलार्म्स का फीचर है। तो ये सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे इस Smartwatch के अंदर। और ओवरऑल अगर कहा जाए तो डिसेंट Smartwatch है, इंटरनेट वर्क नहीं करता, ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। बट मैं बस रिकमेंड कर सकता हूँ कि जिन लोगों को अच्छी खासी Smartwatch चाहिए हो, कॉलिंग फीचर से मतलब हो, क्योंकि कॉलिंग फीचर देखने को मिल जाता है इस Smartwatch के अंदर। यहाँ से आप कॉल्स वगैरह प्लेस कर सकते हो, कॉन्टैक्ट्स के अंदर आपके फोन के सारे ही कॉन्टैक्ट सिंक हो जाएंगे। एक बार मैं आपको एक कॉल प्लेस करके बताता हूँ। तो इस तरीके से आप कॉलिंग फीचर को यूज कर सकते हो, लोकल कॉल और बीटी कॉल मतलब Bluetooth वाला कॉल दोनों ही कर सकते हो।
एयरटेल में आपका स्वागत है। अपने मोबाइल बैलेंस और वैलिडिटी के लिए एक दबाएं। अपना पीओके नंबर जानने के लिए दो दबाएं।
तो इस तरीके से आप इसके ऊपर कॉल्स वगैरह कर सकते हो। और ओवरऑल डिसेंट वॉच है, माना इंटरनेट वर्क नहीं करता, बट ऐसे देखा जाए तो अच्छी वॉच है। आठ सौ रुपये क्योंकि बहुत ज़्यादा कम होते हैं, तो कम प्राइस में अच्छी खासी वॉच देखने को मिल जाती है। यहाँ पे मैसेज आया है तो मैसेज को भी आप चेक कर सकते हो यहाँ पे। तो ओवरऑल अच्छी खासी वॉच है। अगर आप में से किसी को इंटरनेट वगैरह चाहिए हो या फिर फिटनेस फीचर्स चाहिए हो तो मत लो, कोई मतलब नहीं है। बाकी अगर पसंद आ रही हो तो लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, परचेज कर सकते हो। मेरा काम था इसकी सारी डिटेल्स देना जो कि मैं दे चुका हूँ। उम्मीद है आज का वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। मिलता हूँ किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।